वर्ल्ड वाइड एक्सेप्टेड दुनिया के सबसे चार्मिंग अट्रैक्टिव बंदे ऐसा क्या स्पेशल करते हैं जिससे उनके साथ वाले उनको इतना लाइक करते हैं, लोग उनके लिए मरने मारने के लिए तैयार हैं। अगर आपके भी दिमाग में ये क्वेश्चन बार बार आता है तो मेरे Saiyan वॉरियर्स आज इसी टॉपिक के ऊपर काफी ज्यादा डिटेल में बात करेंगे और आपको एक ओवरऑल एक्सट्रीमली अपीलिंग बंदा बनाएंगे। प्लस वीडियो के बिल्कुल एंड की स्पेशल बोनस टिप में अट्रैक्टिव के साथ साथ टॉप वन परसेंट successful और सबसे स्पेशल लाइफ चेंजिंग प्रिंसिपल्स जिससे धीरू भाई अंबानी इतने successful बने, उनकी भी बहुत अच्छे से डिस्कशन करेंगे उनकी लाइफ पे बेस्ड बेस्ट सेलिंग बुक का रेफरेंस लेते हुए। तो पूरी वीडियो पक्का से एंड तक देखना। Point first, build crazy level momentum. Basically top one percent बनने के लिए केवल दो चीजों के ऊपर मोमेंटम बनाना, अपना हंड्रेड परसेंट देना जरूरी है। एक तो आपके आउटर लुक्स के लिए अच्छी ड्रेसिंग और जबरदस्त grooming रूटीन, एंड दूसरा आपके करियर के ऊपर हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी से काम करना। दोनों को मैं अच्छे से समझाता हूँ। तो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे भले ही आप कुछ भी कर रहे हो या फिर आप फ्यूचर में कुछ भी करें, किसी भी प्रोफेशन में आगे बढ़े, खुद की या फिर पेरेंट्स की मर्जी से, आप भले ही कोडर बनना चाहे, सीए बनना चाहे या फिर लॉयर, वो पर्टिकुलर प्रोफेशन क्योंकि अब आपके नाम से जुड़ जाएगा, आप उस फील्ड में हमेशा एवरेज रह गए, अपना best of the best performance नहीं दिया कभी भी, तो आपका खुद पे ये कॉन्फिडेंस टॉप वन परसेंट अट्रैक्टिव और successful बनना डेफिनेटली एक ड्रीम ही रह जाएगा। इसलिए डेफिनेटली खुद को पुश करो और भी ज्यादा, जिस भी फील्ड में आप हो ट्राई करो उसका बेस्ट ऑफ द बेस्ट बनने के लिए। डेली अपनी हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी से काम करोगे, केवल छोटे छोटे टास्क डेली बेसिस पे निपटाओगे तो ट्रस्ट भी किसी भी फील्ड में आप फोड़ सकते हो। ये मैंने खुद ने भी ऑब्जर्व किया है और ये चीज काफी सारे successful पीपल भी एग्जैक्टली बोलते हैं। और यही चीज 99.99% लोग जो आपकी फील्ड में है या फिर आपके आसपास के एज के हैं सबसे ज्यादा लैकिंग करते हैं। बट दुनिया की रियलिटी ये है कि सबसे ज्यादा पैसा, सबसे ज्यादा रिस्पेक्ट किसी भी फील्ड के टॉप वन परसेंट बंदों को ही मिलता है। तो आपको खुद वर्कआउट करके खुद की उतनी वैल्यू करनी पड़ेगी, उस लेवल का कॉन्फिडेंस, उस लेवल का अट्रैक्टिव बनने के लिए। जहां तक हम grooming और फैशन रूटीन की बात करें तो उसमें तो मैं सेफली कह सकता हूं कि कंपटीशन बहुत ज्यादा कम है। लोग अभी भी अजीबोगरीब तरीके से ड्रेस कर रहे हैं, अपनी grooming पे ध्यान नहीं दे रहे हैं। तो इसलिए आपको अच्छा दिखने वाला मोमेंटम हमेशा मेंटेन रखना है, मंथ के या फिर ईयर के कुछ दिन नहीं। और ये आप बहुत इजीली कर सकते हो। रेगुलरली हेयर कट लो, फेशियल हेयर को ग्रूम्ड रखो, सनस्क्रीन लगाओ, नेल्स को कट करके रखो एंड क्लासी प्लस ट्रेंडी कपड़ों को अपने ड्रेसिंग सेंस में इंक्लूड करो। आप इजीली टॉप वन परसेंट अट्रैक्टिव बन जाओगे। Second, become mentally and emotionally strong. Physically strong बनने की हर कोई बात करता है। जिमिंग के ऊपर आपको हजारों यूट्यूब चैनल्स मिल जाएंगे, दुनिया भर की बाइसेप्स ट्राइसेप्स एक्सरसाइजेस के ऊपर हजारों घंटों का कंटेंट अवेलेबल है, जिसके मैं बिल्कुल भी अगेंस्ट नहीं हूं। लेकिन फिजिकल टफनेस से भी ज्यादा आप सिचुएशंस को हैंडल ही नहीं कर पाते हो, बात बात पे पैनिक करते हो, खुद के डिसीजंस नहीं ले पाते हो, आप में मेंटल क्लैरिटी ही नहीं है, थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स आ जाती है तो आप फेंट हो जाते हो। ये सब फैक्टर्स आपके साथ भी अगर हैं तो फिजिकली स्ट्रॉन्ग कितने भी बन जाओ, रियल लाइफ सिचुएशंस में हमेशा मात खाओगे और इमोशनली या फिर मेंटली कोई ना कोई आपके हमेशा डेंट मारने की कोशिश करेगा। इसलिए अपनी इमोशंस को, अपनी भावनाओं को अपने कंट्रोल में रखना सीखो। छोटे छोटे लाइफ के अप्स एंड डाउन्स में हर किसी के सामने ढिंडोरा मत पीटो, मेरे साथ क्या हो गया, मेरे साथ क्या हो गया। बहुत इजीली हर किसी से जेलेसी मत करो, किसी भी फालतू बात पे बिल्कुल ट्रिगर मत हो।
आपकी लाइफ में क्या चेंज आ जाएगा अगर कोई एक्स वाई जेड नेता जीत गया या फिर बिग बॉस का विनर कोई भी बने तो। एंड सबसे इंपॉर्टेंटली अपने से कमजोर या फिर फीमेल्स पे डोमिनेंस मत दिखाओ। ये सारे लो लेवल बिहेवियर्स और इमोशन आप अगर अच्छे से कंट्रोल करना सीख गए, जो कि ज्यादातर लोग नहीं कर पाते हैं, इसलिए एवरेज की कैटेगरी में आ गए हैं। बट आपको अगर एक सुपीरियर अट्रैक्टिव मेल कहलाना है तो खुद के इमोशंस पे कंट्रोल पाना भी बहुत जरूरी है। फिजिकली के साथ साथ अंदर से भी रॉक सॉलिड बनना जरूरी है। Number third, never ever get obsessed over women. एक तो ये INSTAGRAM ने आलतू फालतू लड़कियों को ऐसा फेमस कर दिया है, और इंडिया में तो खासकर कोई भी लड़की एवरेज दिखती है या फिर इवन अबव एवरेज भी दिखती है, उसके ऐसे भाव बढ़ा देते हैं लड़के कि बस उसको INSTAGRAM पे एक फोटो डालने की देरी है या फिर कोई अजीबो गरीब गाने पे नाचने की देरी है, लड़के पागल की तरह उसकी फॉलोइंग में, कमेंट्स में और डीएम्स में भर जाते हैं। यही लड़के रियल लाइफ में भी इतने ज्यादा सिम्प करते हैं लड़कियों के पीछे, हर दूसरी लड़कियों को इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस दे दिया है इन्होंने, अपना काम, पढ़ाई, फ्यूचर सब कुछ छोड़ के उन्हीं के पीछे लगे हुए हैं। और डेली बेसिस पे ये सोच रहे हैं कि जिस लड़की को उसके जैसे लोगों ने 500 के फॉलोअर्स पे पहुंचा दिया, वो लड़की कभी इनको डीएम पे रिप्लाई देगी, इनके साथ व्हाट्सएप पे बात करेगी या फिर इनकी सिंपिंग से इंप्रेस हो जाएगी। अगर आप भी ऐसे लड़कों में से हो तो आपने खुद ने भी एवरेज या फिर बिलो एवरेज रहना ही एक्सेप्ट कर लिया है। आप भी सैडली उन छपरी लड़कों की भीड़ में से एक हो और अट्रैक्टिव दिखना तो दूर दूर तक आपके लिए पॉसिबल नहीं है। बट स्टिल अगर आप क्वालिटी लाइफ जीना चाहते हो, खुद को ड्रास्टिकली इंप्रूव करना चाहते हो, तो INSTAGRAM या फिर रियल लाइफ में भी लड़कियों के पीछे इतना टाइम वेस्ट करना बिल्कुल बंद कर दो। सोशलाइज करो थोड़ा बहुत, लेकिन उससे हंड्रेड टाइम्स ज्यादा अपने गोल्स, एक्सपीरियंसेस, हार्डवर्क पे बहुत ज्यादा ध्यान दो। अच्छे से पढ़ाई करो, पढ़ाई अगर अच्छे से हो रही है तो कोई साइड हसल ढूंढो, उस पे काम करने में लग जाओ, उससे भी पैसा बनाने की ट्राई करो, खुद को हर टाइम बिजी रखो। बट किसी भी हालत में अटेंशन सीकिंग गर्ल्स को, जो आपके जैसे सौ और लड़कों को घुमा रही हैं, उनको पेडेस्टल पे चढ़ाने की और खुद को उनसे लो लेवल दिखाने की गलती बिल्कुल मत करना। एक बार कंसिस्टेंट हार्डवर्क करके successful बनके तो देखो, कोई ना कोई क्वालिटी वुमेन किसी न किसी तरीके से आपकी लाइफ में जरूर से एक दिन आएगी। Point fourth, be decisive in everything. हर समय कंफ्यूज्ड, इनडिसाइसिव, काफी सारी चीजों पे लोगों पे डिपेंडेंट रहना आपको अट्रैक्टिव तो छोड़ो, आपको आपका ट्रू ओरिजिनल सेल्फ भी नहीं बनाएगा। इसलिए सबसे पहले तो अपने भी डिसीजन, प्लान्स और ओपिनियंस की रिस्पेक्ट करवाना और करना सीखो। कोई भी टॉपिक पे आप बात करो, फालतू बस बोल मत दो। आपके वर्ड्स की वैल्यू होनी चाहिए, आपके टाइम तक की वैल्यू होनी चाहिए। आपको डेफिनेटली ये पता होना चाहिए कि मैं अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे क्या कर रहा हूँ, इससे मेरी लाइफ में क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे और एक घंटे बाद या फिर फ्यूचर में मैं क्या करने वाला हूँ। सब कुछ आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए। आप इस लेवल पे अगर अपने टाइम की रिस्पेक्ट करना सीख जाओगे, कोई भी दोस्त या फिर मिलने वाला अपनी मर्जी से अगर आपको कहीं पे भी ले जाने की कोशिश करेगा तो आप उन्हें मना कर पाओगे। इनडिसाइसिव होके उनके पीछे पीछे हर जगह नहीं जाओगे, अपना फायदा नहीं उठवाओगे और भले ही कितना भी पावरफुल बंदा आ जाए उनको खुद को डोमिनेट नहीं करवाने दोगे। अगर आप इस लेवल का कॉन्फिडेंस, डिसाइसिवनेस अपने अंदर पैदा कर लोगे तो एक बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग और अट्रैक्टिव बंदे कहलाओगे definitely. Point fifth, be trustworthy and selfless. Trustworthiness तो आपकी हर क्वालिटी के ऊपर आती है। हैंडसम से हैंडसम बंदा अगर मैनिपुलेटिव है अनट्रस्टवर्दी है, चीटर है, प्लेयर है, तो ये चीज एक दिन हर किसी के नोटिस में आ जाएगी। इवन उसके सारे फ्रेंड्स, क्लोज्ड वंस और वो सारी लड़कियां जो उसके लुक्स से अट्रैक्टेड थी, इवन वो सब भी उसके इस बिहेवियर को देख के एक एवरेज लेकिन सुपर ट्रस्टवर्दी बंदे के पास चले जाएंगे और उसके बहुत ज्यादा क्लोज बन जाएंगे। इतनी ज्यादा पावर रखता है एक ट्रस्टवर्दी बंदा। इसलिए अपने नेचर में एक जेन्युइननेस, ट्रस्टवर्दीनेस का फैक्टर जरूर से रखना। प्लस हर समय हर कंडीशन में सेल्फिश बिहेवियर मत रखो, थोड़ा बहुत दूसरों को समझने वाला सेल्फलेस भी बनो, दूसरों की भी हेल्प करो, खुद के बारे में ही बातें मत करो। एक एम्पैथेटिक पॉइंट ऑफ व्यू से दूसरों की फीलिंग्स और सिचुएशंस समझो। लोग आपके पर्सनैलिटी के डेफिनेटली फैन बन जाएंगे और आपके कहीं ज्यादा क्लोज आएंगे। फाइनली वीडियो के बोनस टिप में धीरूभाई अंबानी के सक्सेस टिप्स के लिए first, dream big but start small. ये जबरदस्त प्रिंसिपल पे इवन धीरूभाई अंबानी भी बिलीव करते थे कि आपका इवेंचुअल गोल तो बहुत बड़ा होना चाहिए, लेकिन वो आप एक दिन में या फिर एक महीने में अचीव नहीं कर सकते, तो अपने टास्क छोटे छोटे सेक्शंस में डिवाइड करो, डेली बेसिस पे थोड़े थोड़े एफर्ट करो, इवन सैटरडे संडेज भी ऑफ मत लो। सक्सेस झक मरा के आपके पास आएगी। सेकंड, स्किल ओवर एजुकेशन। एक एवरेज स्कूल टॉपर से भी ज्यादा यूट्यूबर्स आजकल पैसे कमा रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास एक स्पेसिफिक स्किल है जो उनको इतना ज्यादा पैसे वाला बना रही है। इसलिए अपनी एजुकेशन पे भी ध्यान दो जरूर से, लेकिन एक या फिर दो रियल लाइफ स्किल्स भी जरूर से सीखो। अट्रैक्टिव हॉबीज एंड स्किल्स पे मैंने एक वीडियो भी बना रखी है, चेकआउट करना। थर्ड, क्वालिटी ओवर क्वांटिटी। पूरे दिन में भले ही लिमिटेड काम करो, एक दिन में भले एक लेसन खत्म करो, लेकिन उसको ऊपर ऊपर से नहीं, बहुत ज्यादा क्वालिटी से करो। क्या पता वो लेसन आपके लाइफ लॉन्ग कहां कहां काम आ जाए। इसलिए आपके हर काम में क्वालिटी होना बहुत जरूरी है। And number fourth, don't give up too early. कई लोग तो 90% तक भी मेहनत करके एंड टाइम पे गिव अप कर देते हैं। कोई भी बड़ी चीज अचीव करने के लिए हार्डशिप्स तो आएंगी ही आएंगी। हर successful बंदे ने कोई ना कोई हार्डशिप फेस करी है, तो successful होने के लिए आप भी कोई ना कोई हार्डशिप फेस करोगे, इसलिए उसे टफ इट आउट करो, बहुत जल्दी गिव अप मत करना। अगर आपको विंटर ग्लो अप टिप्स वाली वीडियो देखनी है तो स्क्रीन पे बने हुए बॉक्स की वीडियो पे अभी क्लिक करो।